नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं NIOS class twelfth की practical file solve, जो कि Food Processing की है, जो कि एक vocational subject है। टोटल इसमें आठ प्रैक्टिकल है, आठों के आठ प्रैक्टिकल आपको कर लेने हैं, एक भी प्रैक्टिकल आपको नहीं छोड़ना है। इसकी मैनुअल आपको कहीं पर अवेलेबल नहीं होगी। ये फाइल मैंने कैसे बनाई है वो भी मैं आपको बता दूंगा। उससे पहले चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है आपके लिए वीडियो बनाने में और उससे भी ज़्यादा मेहनत लगती है आपके लिए जितना भी कंटेंट हम लेकर आते हैं, यानी practical file वगैरह, इन सबको सॉल्व करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो स्टार्ट करते हैं practical file. उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, vocational subject में फोर्टी परसेंट मार्क्स कंपलसरी है, आपके पासिंग मार्क्स फोर्टी परसेंट आने चाहिए, ठीक है। आप फाइल बनाने के लिए, अभी कुछ बच्चों को यही नहीं पता है कि फाइल बनानी कैसे है और प्रैक्टिकल एग्जाम जो है कल से स्टार्ट हो रहे हैं। ए फोर साइज़ की शीट यूज़ कर सकते हो, प्रैक्टिकल नोटबुक भी यूज़ कर सकते हो, दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हो। Practical file जो है कहाँ सबमिट होनी है ये भी मैं बता देता हूँ। और उससे पहले एक चीज़ और जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, practical file जो है चेंज नहीं होती, हर ईयर सेम ही रहती है। तो आप किसी भी सेशन के स्टूडेंट हो, चाहे अप्रैल दो हज़ार तेईस के लिए हो, अक्टूबर दो हज़ार तेईस के लिए, या फिर आप कभी भी ये वीडियो देख रहे हो तो उस सेशन के लिए बना सकते हो। तो एक प्रैक्टिकल नोटबुक यूज़ कर सकते हो या practical sheet A four size की शीट यूज़ कर सकते हो। एक साइड उसमें प्लेन या ब्लैंक कह लें वो रहती है और एक साइड जो है उसमें लाइनिंग रहती है, ठीक है। लाइनिंग वाली साइड जो होती है आपकी लिखने के लिए होती है और ये प्लेन वाली साइड जो होती है यहाँ पे आपको पिक्चर्स वगैरह पेस्ट करना होता है। front page और index आपको इसमें दिया रहता है, जो आपकी कॉपी होती है उसमें दिया रहता है। front page की जगह क्या दिया रहता है, आपका सर्टिफिकेट वाला पेज दिया रहता है। लेकिन जो आप शीट यूज़ करोगे उसमें आपको front page नहीं दिया रहता, वो आपको हम अवेलेबल करवा देंगे। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से जाकर आप उसको प्रिंट आउट करवा के उसमें अपनी डिटेल्स मेंशन कर सकते हैं। साथ ही अगर आप अपना खुद का बनाना चाहते हैं तो खुद का भी बना सकते हैं। बाकी की डिटेल मैं आगे देता रहूँगा। उससे पहले index देख लेते हैं, क्योंकि बच्चों को index फिल करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है, तो index भी यहाँ पे मैंने बना दिया है। सीरियल नंबर दिख रहा होगा आपको, पेज नंबर यहाँ पे कौन सा मेंशन करना है, जिस पेज पर आपका वो प्रैक्टिकल होगा वहाँ पे आपको ये पेज नंबर मेंशन करना है। डेट आपको अपनी पीसीपी क्लास, vocational subject की तो पीसीपी क्लास हुई नहीं होगी, तो डेट्स वगैरह अपने अकॉर्डिंग या फिर स्टडी सेंटर से पूछ कर आप डाल लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सारे के सारे index में भरे पड़े मिलेंगे आपको। पेज नंबर्स वगैरह मैंने फिल कर दिया है।
तो index किस तरीके से फिल करना है एक बार आपको मैं दोबारा से स्क्रॉल, धीरे धीरे स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ, क्योंकि एक अभी एक कमेंट भी आया था कि बहुत ज़्यादा फास्ट जो है वीडियो बन रही है। तो अगर इनकेस आपको कभी लगता है कि वीडियो जो थोड़ी फास्ट हो गई है तो यूट्यूब में एक फीचर दिया रहता है जिससे आप वीडियो को स्लो कर सकते हो, तो उसको स्लो करके देख लेना। बाकी उस चीज़ के लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, आगे से नेक्स्ट टाइम ऐसा ना हो इसका भी मैं ध्यान रखूँगा, जितनी स्लो हो सकता है उतनी स्लो स्क्रॉल करने की कोशिश करूँगा। अब यहाँ से जो है प्रैक्टिकल वन स्टार्ट हो जाता है आपका। ये हेडिंग आपको बना लेनी है, ब्लैक और ब्लू पेन के अलावा कोई और सा पेन आपको यूज़ नहीं करना है। इसको डेकोरेट करने के लिए आप डेकोरेट कर सकते हो कलर्स वगैरह का यूज़ करके, स्पार्कल पेन्स का यूज़ करके। बाकी आपको रेड पेन का यूज़ नहीं करना है, रेड स्केच का यूज़ कर सकते हैं आप। इसके बाद एम से ये हेडिंग बनाएंगे आप और पूरा का पूरा ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये ब्लू पेन से लिख देना आपने। फिर ऑब्जेक्टिव के हेडिंग बनाएंगे तो एम क्या है इसका, demonstrate different methods of cooking in water, in steam, in oil, in dry heat etcetera. ठीक है, तो जैसे जैसे दिया गया बिल्कुल वैसे वैसे आपको उतार लेना है। ठीक है, ऑब्जेक्टिव में तीन पॉइंट्स है, तीनों पॉइंट्स आपको उतार लेने हैं। ठीक है, इसके बाद प्री रिक्विसाइट्स आ जाता है। प्री रिक्विसाइट्स में भी आपको तीन पॉइंट देखने को मिल जाएंगे, तीनों पॉइंट एज इट इज उतार लेना आपने। फिर मटेरियल रिक्वायर्ड, मटेरियल रिक्वायर्ड में चार पॉइंट्स है, चारों पॉइंट्स लिख लेंगे आप। आपको मे बी क्लियर विजिबल ना हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अ, बाकी मैं एक एक पॉइंट करके स्क्रॉल करता रहूँगा। अब ये प्रोसीजर जैसे कि आपको किस तरीके से प्रैक्टिकल करना वो बताया गया, ठीक है। तो इसमें अभी तीन पॉइंट आपको दिख रहे होंगे और यहाँ पे तीन पॉइंट और आ जाते हैं। ठीक है, इन तीन पॉइंट को लिखने के बाद आपको ये पिक्चर जो इसमें दिख रही होंगी, दिख रही है ये वाली, ये पिक्चर आपको प्लेन वाली साइड पेस्ट करना है और उसके नीचे आप इसको मेंशन कर देंगे कि ये किस चीज़ की पिक्चर है। तो जैसे इसमें मैंने मेंशन कर रखा है कुकिंग इन वाटर, तो ये आपको मेंशन कर देना है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है हमारा स्टीमिंग। स्टीमिंग को भी आपको एज इट इज उतार लेना है, जैसे इसमें लिखा गया है बिल्कुल वैसे वैसे ही। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसकी पिक्चर भी आपको ये वाली पिक्चर पेस्ट कर लेनी है, या आप गूगल से भी स्टीमिंग की पिक्चर निकाल सकते हैं, कुकिंग इन ऑयल की पिक्चर निकाल सकते हैं। बाकी लिखने वाला कंटेंट आप जो है यहाँ वीडियो में से देख सकते हैं। ठीक है, ये अभी तक हमारा प्रैक्टिकल वन ही चल रहा है। प्रैक्टिकल वन में ही थोड़ा सा, थोड़ा सा लेंदी है प्रैक्टिकल वन, और उसके बाद जो है थोड़े छोटे छोटे प्रैक्टिकल्स आपको अवेलेबल होंगे। पिक्चर वगैरह सब में मैंने अवेलेबल नहीं करवा रखी है, अगर क्योंकि इसमें थी नहीं पिक्चर, अगर आप अपने अकॉर्डिंग लगाना चाहते हो तो पिक्चर्स लगा सकते हो। उसके बाद आपका ये ऑब्जर्वेशन आ जाता है। ऑब्जर्वेशन आपको एज इट इज़ उतार लेना है। ठीक है, ऑब्जर्वेशन के बाद आपका यहाँ पे एक दो तीन लाइन और देखने को मिल जाएंगी, वो भी आपको उतार लेनी है। और उसके बाद जो है आपका प्रैक्टिकल वन ख़त्म हो जाता है। ठीक है, चलिए आई होप आपको समझ में आ गया होगा प्रैक्टिकल वन और क्लियरली विजिबल भी हो गया होगा। बाकी पीडीएफ जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको अवेलेबल हो जाएगा, वहां से आप देख के बना सकते हैं।
प्रैक्टिकल टू यहाँ से आपका स्टार्ट हो जाता है। इसका भी एम आपको दे रखा है, test the adulterants present in the given food, black pepper, pepper, coffee powder, tea leaves, pulses, turmeric, milk, bajra. ठीक है, तो इन सब में एडल्ट्रेंट्स मौजूद है, ये पता लगाने के टेस्टिंग बता रखी है इसमें, तो इसी को अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। तो front page का मैं आपको बता रहा था कि front page आप अपने अकॉर्डिंग भी बना सकते हो, डिटेल्स उसमें दे रखी है। जो front page है उसमें मैंने ए आई लिखा हुआ है स्टडी सेंटर की जगह, तो स्टडी सेंटर को ही ए आई बोला जाता है। ठीक है, तो स्टडी सेंटर का नाम और स्टडी सेंटर कोड, ये सारी चीज़ें आपको उसमें डाल देनी है। इसके बाद आपका भी इस प्रैक्टिकल का हम देखेंगे प्रोसीजर, प्रोसीजर आ जाता है। और एक चीज़ और बता दूं मैं आपको, वोकेशनल सब्जेक्ट हो या कोई सा भी, अ, कोई ट्वेल्थ क्लास का कोई और सब्जेक्ट हो प्रैक्टिकल का, तो उसमें आपको प्रैक्टिकल में अलग से पास होना पड़ता है और थ्योरी में अलग से पास होना पड़ता है। वोकेशनल सब्जेक्ट के टी एम एस नहीं होते हैं, तो टी एम एस की टेंशन ना लें आप। वोकेशनल सब्जेक्ट के सिर्फ practical file और थ्योरी एग्जाम होता है, तो इसकी प्रिपरेशन रखें। पेपर में क्या-क्या पूछ सकता है ये भी इंपॉर्टेंट होता है कि हाँ क्या-क्या पूछ सकते हैं, तो आप ये प्रैक्टिकल्स अपने आप एक बार पढ़ लीजिएगा कि ये इसमें क्या-क्या लिखा गया है। ठीक है, और वोकेशनल सब्जेक्ट का इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। वोकेशनल सब्जेक्ट से ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछेंगे क्योंकि अभी ये नया नया आया है, इनकी बुक्स वगैरह भी अभी ज़्यादातर अवेलेबल नहीं है, तो आपको इसके लिए टेंशन नहीं लेना, ज़्यादा हार्ड क्वेश्चंस वगैरह नहीं पूछे जाएंगे। तो बिल्कुल रिलैक्स होके जाइएगा वोकेशनल सब्जेक्ट के प्रैक्टिकल देने। बस अपनी फाइल जो है एक बार रिवाइज कर लीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन वगैरह जो पुट आउट होंगे वो आपकी फाइल में से पूछे जाएंगे, वोकेशनल सब्जेक्ट के मोस्टली क्वेश्चंस जो है। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। बाकी बेसिक चीज़ें आपको इनकी पढ़ लेनी है अगर आपके पास बुक अवेलेबल हो तो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रैक्टिकल टू भी खत्म होता है, अब नेक्स्ट प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल थ्री पे चलते हैं। अब यहाँ से जो है आपके छोटे-छोटे प्रैक्टिकल स्टार्ट हो जाएंगे दो-दो पेज के। अब इसमें पिक्चर वगैरह अपने, अपने अकॉर्डिंग भी लगा सकते हो आप। एम देख लेते हैं इसका। From the given packets identify two products that have the quality assurance mark. ठीक है, क्वालिटी एश्योरेंस मार्क की बता, बात कर रहे हैं यहाँ पे दो प्रोडक्ट की, तो यहाँ पे आपको इसका भी ऑब्जेक्टिव देखने को मिल जाएगा। फिर प्री रिक्वेस्ट साइट आ जाता है, ओ ठीक है, तो जैसे जैसे दे रखा है बिल्कुल वैसे वैसे उतारना, कुछ चेंजेस करने की जरूरत नहीं है इसमें। जो भी चेंजेस होने होंगे वो मैं आपको बता दूंगा, तो आप देख के कर लीजिएगा। ठीक है, इसके बाद आपका प्रोसीजर आ जाता है। प्रोसीजर में अभी आपको स्क्रीन पर चार पॉइंट आपको दिख रहे होंगे, एज it is आपको ये चारों उतार लेने हैं। उसके बाद फिफ्थ पॉइंट जो है आपको नेक्स्ट पेज पर दे रखा है, और उसके बाद से जो है आपकी प्रिकॉशंस स्टार्ट हो जाती है, जिसमें तीन पॉइंट आपको दे रखे हैं। ठीक है, तीनों पॉइंट प्रिकॉशंस के आप उतार लेंगे। उसके बाद आपकी ऑब्जर्वेशन आ जाती है। ऑब्जर्वेशन में आपको चार पॉइंट देखने को मिल जाएंगे, ये चारों के चारों पॉइंट्स आपको लिख लेने हैं, कोई सा भी पॉइंट्स मत छोड़िएगा।
सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसी के साथ आपका प्रैक्टिकल थ्री खत्म होता है और प्रैक्टिकल फोर आपका स्टार्ट हो जाता है। एम इसका मैंने यहाँ तक ही लिखा है क्योंकि बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाता है, इसलिए the evaluate the given packages for labelling in terms of brand name, trade name, product name, nutritional information, certification marks etcetera, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ पैकेट बता रखे हैं कॉर्नफ्लेक्स के, packets of cornflakes, chocolates, noodles packets, masala packets, baby foods, sauce, mango drink etcetera. अब यहाँ पे आपको इसका ऑब्जेक्टिव दिखने को मिल जाएगा। ऑब्जेक्टिव में तीन पॉइंट्स है, तीनों पॉइंट्स आपको उतार लेने हैं, ठीक है। उसके बाद प्री रिक्विसाइट आ जाता है आपका। प्री रिक्विसाइट में आपकी दो के दो पॉइंट और मिल जाएंगे आपको। फिर मटेरियल रिक्वायर्ड में अभी आपको स्क्रीन पर तीन पॉइंट दिख रहे होंगे, तीनों पॉइंट आपको एज it is उतार लेने हैं, ठीक है। फिर आपका प्रोसीजर आ जाता है। प्रोसीजर में भी अभी आपको चार पॉइंट पांच पॉइंट वैसे स्क्रीन पे दिख रहे होंगे, फिफ्थ पॉइंट आपको थोड़ा ढंग से ना दिख रहा हो तो अभी स्क्रॉल करूंगा तो आपको फिफ्थ पॉइंट के आगे का भी क्लियरली विजिबल हो जाएगा, ठीक है। तो छह पॉइंट आपके ये पूरे हो जाते हैं। उसके बाद प्रिकॉशन के तीन पॉइंट्स और दे रखे हैं, वो तीनों पॉइंट्स क्या क्या है वो भी मैं स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये प्रिकॉशन के तीन पॉइंट आपको दे रखे हैं, बुलेटेड पॉइंट, ये तीनों आपको उतार लेने हैं। उसके बाद आ जाती है आपकी ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन में भी आपको तीन ही पॉइंट दे रखे हैं, ये तीनों पॉइंट आपको एज it is उतार लेना है। फिर आता है आपका कंक्लूजन। कंक्लूजन की हेडिंग बनाएंगे और उसके बाद ये वाला पैराग्राफ जो है आपको लिख लेना है। मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ ताकि आपको ये पैराग्राफ जो है अच्छे से दिख सके अगर आप स्क्रीनशॉट मार के लिख रहे हो। और एक चीज़ और बता दूं, ये पैराग्राफ यहाँ से चेंज नहीं है, ठीक है, ये एक साथ है तो यहाँ पे स्पेस में नहीं आ पाता, इस वजह से ये नेक्स्ट लाइन में गया है। तो अगर आपकी कॉपी में जगह बचती है तो इसको यहाँ पर लिख लें, कोई स्पेस नहीं है ये, ठीक है। तो ये वाला प्रैक्टिकल भी खत्म होता है। नेक्स्ट प्रैक्टिकल पे चलते हैं, प्रैक्टिकल नंबर फाइव पे, ठीक है। चार प्रैक्टिकल हो गए हैं, चार और बचे आपके। फिफ्थ चल रहा है अभी आपका। एम क्या है इसका, evaluate these packets for accessories used in packaging. अब यहाँ पे आपको ऑब्जेक्टिव दे रखा है, ऑब्जेक्टिव में तीन पॉइंट है, तीनों पॉइंट आपको उतार लेने हैं, ठीक है। फिर प्री रिक्वेस्ट साइड में दो पॉइंट्स आपको और दे रखे हैं, basic understanding of packaging material and their properties, familiarity with the product being packaged. फिर आपका मटेरियल रिक्वायर्ड में तीन पॉइंट आपको दे रखे हैं, तीनों पॉइंट आपको एज it is उतार लेने हैं, कुछ चेंजेस नहीं करना है। उसके बाद आपका प्रोसीजर एज यूजुअल आ रहा है। प्रोसीजर आपको अभी तीन पॉइंट आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, तीनों के तीनों को फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर आप स्क्रीनशॉट लेके बना रहे हैं तो।
इसके बाद आपका फिफ्थ और फोर्थ पॉइंट, फोर्थ पॉइंट और फिफ्थ पॉइंट आपको अब दिख रहा होगा, और उस फोर्थ और फिफ्थ पॉइंट के नीचे आपकी प्रिकॉशंस स्टार्ट हो जाती है, जिसमें अभी तीन पॉइंट आपको दिख रहे होंगे और जो थर्ड पॉइंट होगा वो थोड़ा सा कट रहा है, तो उसको स्क्रॉल करते हैं ताकि आपको प्रिकॉशन के फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पॉइंट अच्छे से दिख सके। आगे बढ़ते हैं, ऑब्जर्वेशन पे चलते हैं। ऑब्जर्वेशन में भी तीन पॉइंट आपको दे रखे हैं, तीनों पॉइंट आपको एज इट इज उतार लेने हैं, कुछ चेंजेस नहीं करना है। और उसके बाद जो आता है आपका कंक्लूजन, और कंक्लूजन भी आपको एज इट इज उतार लेना है। अगर आपको इससे रिलेटेड पिक्चर्स वगैरह मिलती हैं गूगल पे सर्च करने पे, तो क्या करना है आपको गूगल पे सर्च, ये भी देख लीजिएगा। यहाँ पे जैसे ये एम में लिखा हुआ है यही आपको सर्च करना है गूगल पे। अगर आपको इससे रिलेटेड पिक्चर मिलती है तो पेस्ट कर दीजिएगा, अदरवाइज रहने दीजिएगा। ठीक है, प्रैक्टिकल सिक्स पे चलते हैं। Pack and seal chutney in plastic bag, jar, bottle. ठीक है, ऑब्जेक्टिव में अभी आपको तीन पॉइंट दिख रहे होंगे, तीनों पॉइंट आपको एज इट इज उतार लेने हैं। आप कोई से भी सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल करेंगे, आपको ऐसे जब दिया रहता है स्टार्टिंग में अंदर, जैसे मैंने अभी आपको दिखाया था, दिखा दे रहा हूँ दोबारा से, front page, ये रहा index आपका। अगर आपको इस तरीके से दे रखा तो ये जो प्रैक्टिकल वाला पोर्शन होता है इसके अंदर आपको उसका एम लिखना होता है। यहाँ पे मैंने एम ही लिखा है। अभी मैं आपको फर्स्ट प्रैक्टिकल दिखाता हूँ, डेमोन्स्ट्रेट से लेकर के demonstrate different methods of cooking in water, steam, in oil, in dry water, sorry dry heat etcetera. और यही सेम चीज आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाएगी। ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि index को किस तरीके से फिल करना है। ठीक है, तो प्रैक्टिकल छः पे वापस से आ जाते हैं। प्रैक्टिकल छः हम कर रहे थे। ऑब्जेक्टिव में तीन पॉइंट आपको दिख रहे होंगे, तीनों पॉइंट का फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, फिर आ जाता है आपका प्री रिक्विसाइट। प्री रिक्विसाइट में आपको दो पॉइंट दिख ही रहे होंगे, दोनों पॉइंट उतार लेने हैं। और मटेरियल रिक्वायर्ड में आपको पांच पॉइंट दिख रहे होंगे, पांचों के पांचों पॉइंट अभी आपको लिख लेना है। ठीक है, जैसे जैसे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, बाकी जो भी चेंजेस वगैरह है मैं बताता चल रहा हूँ आपको, तो चेंजेस भी करते रहिएगा और गलती ना हो इसका ध्यान रहे, इसलिए वीडियो को भी एंड तक देखते रहना। इसके बाद आ जाता है प्रोसीजर। प्रोसीजर में अभी आपको तीन पॉइंट दिख रहे होंगे, तीनों के तीनों पॉइंट आपको एज इट इज उतार लेने। प्रोसीजर क्या होता है, आपको प्रैक्टिकल कैसे करना है कैसे नहीं करना है। ये गूगल से मैंने, मैंने इमेज निकाली है टोमेटो चटनी की, तो टोमेटो चटनी की जगह आप जो है इसमें कोई और सी चटनी लगा निकाल के लगा सकते हो, या कोई और सी पिक्चर आपको जो अच्छी लगे वो वाली लगा सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे थर्ड पॉइंट के आगे फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ, सेवन्थ पॉइंट अभी आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। फटाफट से स्क्रीन ले, शॉट ले लीजिए। आगे बढ़ते हैं, प्रिकॉशन आ जाता है। प्रिकॉशन में आपको चार पॉइंट दे रखे हैं, चारों पॉइंट को आपको एज इट इज उतार लेना है। ठीक है, उसके बाद आ जाता है आपका ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन में भी आपको तीन पॉइंट दे रखे हैं, तीनों पॉइंट आपको उतार लेने हैं।
ठीक है, आगे आ जाता है कंक्लूजन। कंक्लूजन आपको एज इट इज उतार लेना है, इसलिए मैं थोड़ी फास्ट वीडियो चलाता हूँ क्योंकि वीडियो जो है थोड़ी लेंदी हो जाती है। खैर अभी दो प्रैक्टिकल और बचे हैं, सेवेंथ प्रैक्टिकल पे हम आ गए हैं। इसका एम क्या है, the with the help of label identify the ingredients used in the preparation of product and also give the method of preservation used. Product can be jam, sauce, pickles, ठीक है, एक्सेट्रा। तो प्रोडक्ट इनमें से कोई सा भी हो सकता है। ऑब्जर्वेशन आ जाती है इसके बाद आपके ऑब्जर्वे सॉरी यहाँ पे ऑब्जर्वेशन आ गया है, ऑब्जेक्टिव आना था ये, ठीक है, तो ये थोड़ा चेंज कर लेंगे अभी हम। जब आपको मैं पीडीएफ अपलोड करूंगा टेलीग्राम पे तो यहाँ पे जाके आप सही कर लीजिएगा, यहाँ पे ऑब्जर्वेशन हो गया, ऑब्जेक्टिव आएगा, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव में तीन पॉइंट्स दे रखे हैं, तीनों पॉइंट आपको सही कर लेना है, ठीक है। फिर आ जाता है प्री रिक्वासाइट। प्री रिक्वासाइट आपको एज इट इज उतार लेना है। फिर मटेरियल रिक्वायर्ड वो भी आप एज इट इज उतार लेंगे, ठीक है। मटेरियल रिक्वायर्ड के बाद आपका प्रोसीजर, प्रोसीजर आपको एज इट इज उतार लेना है। फिर ये वाली पिक्चर आपको पेस्ट कर देनी है, ठीक है। फिर प्रिकॉशन, प्रिकॉशन में आपको दो पॉइंट दिख रहे होंगे, दोनों पॉइंट आपको लिख लेने हैं। फिर ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन में अभी आपको स्क्रीन पे तीन पॉइंट दिख रहे होंगे, तीनों पॉइंट आपको एज इट इज उतार लेने हैं। फिर आपका आ जाता है कंक्लूजन, ठीक है। फटाफट से इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर आखिरी वाला प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल नंबर एट भी हम स्टार्ट कर देते हैं। इसके साथ ये वाला प्रैक्टिकल भी हमारा पूरा होता है। नेक्स्ट चलते हैं प्रैक्टिकल नंबर एट पे, जो कि थोड़ा सा बड़ा होगा। Practical eight, to make a delicious and refreshing lemon, orange, apple squash, fruit jam और पिकल। अब इसका ऑब्जेक्टिव यहाँ पे आपको दे रखा है। ऑब्जेक्टिव में चार पॉइंट्स है, चारों के चारों पॉइंट्स आपको लिख लेने हैं, ठीक है। प्री रिक्वेस्ट साइट आ जाता है, प्री रिक्वेस्ट साइट भी कर लीजिएगा। और अभी भी अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि वोकेशनल सब्जेक्ट के प्रैक्टिकल फाइल्स आपको कहीं नहीं मिलेगी हमारे चैनल के अलावा। और हमें आप हम क्या कर रहे हैं, आपके लिए टेलीग्राम पे अपलोड कर ले रहे हैं। व्हाट्सएप पे मैसेज मत करिएगा प्रैक्टिकल फाइल के लिए, क्योंकि प्रैक्टिकल फाइल जो है हम ऑलरेडी टेलीग्राम पे अपलोड कर दे रहे हैं, ठीक है। तो वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। सारे बच्चों के रिप्लाई नहीं कर पाते हम, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों का ध्यान रखिएगा। अगर आपका कोई डाउट है तभी व्हाट्सएप पे मैसेज करें, अदरवाइज आपको अगर फाइल चाहिए तो फाइल जो है आपको टेलीग्राम पे अवेलेबल हो जाएगी, वहां से डाउनलोड कर लीजिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है।
यहाँ से फ्रूट जैम आ जाता है आपका, फ्रूट जैम आपको एज इट इज उतार लेना, फिर ये वाली पिक्चर आपको पेस्ट कर लेनी है, ठीक है। फिर फॉर पिकल आ जाता है, पिकल के चार पाँच पॉइंट दे रखे, पांचों पॉइंट आप उतार लेंगे। फिर आ जाता है आपका प्रिकॉशन, प्रिकॉशन में चार पॉइंट है, चारों पॉइंट आपको एज इट इज उतार लेने हैं। उसके बाद ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन में तीन पॉइंट आपको दिख रहे होंगे, वो तीनों पॉइंट आपको एज इट इज़ उतार लेने हैं। इसी के साथ आपके सारे प्रैक्टिकल खत्म होते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और मैं आपके लिए हेल्पफुल रह रहा हूँ। जो भी मदद आपको चाहिए हो हमसे ले पा रहे होंगे। कोई भी डाउट हो कमेंट करके ज़रूर पूछिए या व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसकी हिंदी मीडियम में भी जल्द ही अवेलेबल हो जाएगी। तो वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं करा तो लाइक कर देना यार, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर देना। Thanks for watching us, have a nice day, stay tuned with EDUCENTER DELHI.